तमंचे पर डिस्को की तस्वीरें आपने बहुत देखी होंगी या फिर तमंचे पर डिस्को आपने भी किया होगा, लेकिन क्या शराब की एक खाली बोतल किसी को इस तरह मस्ती में डुबो सकती है कि वो थिरकने लगे? जी हां, इसकी भी एक तस्वीर सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रही है। दरअसल ये तस्वीर बिहार के बेतिया की है, जहां एक वीडियो वायरल हो रहा है। इस वीडियो में साठ साल का एक शख्स इस कदर मस्ती में झूम रहा है, ऐसा लग रहा है मानो उस पर कुछ नशा चढ़ गया हो। लेकिन उसके हाथ में जो बोतल है वो दरअसल एक खाली बोतल है जो शराब की बोतल बताई जा रही है, और इस बोतल के नशे में वो एक नर्तकी के साथ जमकर झूमता जा रहा है। लेकिन शराब की इस खाली बोतल के साथ डिस्को करना भी इस शख्स को भारी पड़ गया। दरअसल बेतिया का यह वीडियो वायरल हो रहा है। नरकटियागंज से यह वीडियो बताया जा रहा है, जहां सैदपुर गांव में एक बर्थडे पार्टी चल रही थी। इस बर्थडे पार्टी में शराब की बोतल के साथ एक अधेड़ शख्स नर्तकी के साथ डिस्को कर रहा है। बताया जा रहा है कि इस शख्स के घर में एक बच्चे का जन्मदिन था और इस मौके पर यह शख्स मस्ती में झूम रहा था। लेकिन इस डांस के बारे में किसी ने पुलिस को सूचना दे दी और पुलिस ने इस viral video के आधार पर संज्ञान लिया और इस शख्स को सलाखों के पीछे पहुंचा दिया। दरअसल सूबे में शराबबंदी है और शराबबंदी के मौके पर शराब की खाली बोतल के साथ ये शख्स डांस कर रहा था। हालांकि पुलिस को अब तक इस बारे में कोई जानकारी नहीं है कि इस शख्स ने शराब पी थी या नहीं पी थी, क्योंकि वीडियो में जो दिख रहा है वो ये है कि उसके हाथ में एक खाली बोतल है। लेकिन शिकारपुर थाने की पुलिस ने प्राथमिकी दर्ज करते हुए इस शख्स को गिरफ्तार कर लिया। इस शख्स का नाम रमेश सिंह बताया जा रहा है और इसकी उम्र साठ साल है। फिलहाल नर्तकी के साथ डिस्को करना इस शख्स को भारी पड़ गया है। अब पुलिस इस पूरे मामले की जांच की बात कह रही है।